कुतुब मीनार को 28 जैन मंदिरों को तोड़ करके कुतुब मीनार बनाया गया है और ये मैं नहीं कह रहा, आप जाइए कुतुब मीनार में जैसे इंटर करेंगे लेफ्ट साइड में वहां पे लगे हुए हैं, लिखे गए हैं कि 28 जैन मंदिरों को तोड़ करके। अगर आप ज्ञानवापी गए हुए हैं और बाबा विश्वनाथ मंदिर का दर्शन किए हैं, आप जाकर देखेंगे उस पूरे इलाके के चारों तरफ दूर दूर तक मुस्लिम आबादी नहीं है, केवल हिंदू आबादी के बीच में वो मस्जिद क्या कर रहा है वहां, वो तो साफ दिख रहा है।
हम्म, जी।
और उस मस्जिद का नाम ज्ञानवापी कहाँ कहाँ है? किस कुरान में ज्ञानवापी का शब्द लिखा हुआ है? और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड उस समय कहाँ चला जाता है जब सर तन से जुदा के इस देश के अंदर में नारे लगते हैं?
जी।
मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड वो, वो कहाँ जाता है जब राजस्थान में ए, एक दर्जी का गला काट दिया जाता है? मुस्लिम लॉ पर्सनल लॉ बोर्ड उस समय कहाँ चला जाता है? तीन साधु की हत्या पाल घर में कर दी जाती है, उस समय मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड क्या है? और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को मैं कह रहा हूं कि आप इतिहास पढ़ो, ये शिया हैं और ये सुन्नी की लड़ाई लड़ते हैं।
जी।
पहले ये आपस में ही समझ लें कि शिया सुन्नी के अंदर में भेद क्या होता है। और ओवैसी जी इस देश के अंदर में ये 1942-46 के जिन्ना बनना चाहते हैं, अब हिंदू बनने नहीं देंगे जिन्ना, कि वो इसको बिल्कुल सर माथे से लगाए और हिंदुओं को ये अधिकार दे जो उनका जो सांस्कृतिक अधिकार है, यह भारतीयता है।
जी।
एक तरफ भाईचारे की बात करते हो और दूसरी तरफ कोर्ट के निर्णय को नहीं मानते। सौ करोड़ से ज्यादा हिंदू रहते हैं, क्या सौ करोड़ से ज्यादा हिंदुओं के आस्था का सवाल नहीं है? क्या सौ करोड़ से ज्यादा हिंदुओं का जिस भगवान के अंदर में वो भरोसा रखते हैं और वो उनका अधिकार है, क्योंकि मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाई गई थी। मैं एक हिंदू होने के नाते आपको बधाई देता हूं कि कम से कम उन्नीस सौ तिरानवे में जो मुलायम सिंह यादव ने, जो समाजवादी पार्टी के और समाजवाद के बड़े पुरोधा कहे जाने वाले, उन्होंने हिंदू को पूजा करने से रोक दिया था।
जी।
और ये जब रोका था तो बिना किसी जुडिशियल ऑर्डर के ये पूजा रोक दी गई थी और उस पर बिना किसी जुडिशियल ऑर्डर के वहाँ स्टील के फेंसिंग लगाए गए थे।
जी।
एक तो ये पहलू रहा कि जो मुलायम सिंह यादव जी ने जिस तरीके की रोक लगाई बिना किसी ऑर्डर के, जिला जज हैं वाराणसी के, उन्होंने निर्देश दिया कि, और निर्देश किसको दिया? रिसीवर के रूप में डीएम जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं उनको कहा कि आप रिसीवर हैं और आप इसको माने आप जल्द से जल्द यहाँ पूजा दोबारा शुरू की जाए, क्योंकि ये हिंदुओं का अधिकार है।
जी।
और ये अधिकार कहाँ से आया? वही जिला न्यायालय ने ये एएसआई सर्वे करने के लिए वहाँ पे आदेश दिया था कि एएसआई का सर्वे हो। उससे पहले एक कमीशन का सर्वे हुआ, उसके बाद एएसआई का सर्वे हुआ। एएसआई के सर्वे में दो सौ उनसठ, टू फिफ्टी नाइन उसके अंदर में प्रतिमाएँ मिली, शिल्प मिले और तरह तरह के मुद्राएँ मिली, जो मैंने पहले से जो राजा महाराजा होते आ रहे थे उनके सिक्के वहाँ मिले। तो उसके बेसिस पे ये देखा गया कि और सबसे ज़्यादा जो उसके अंदर में पचपन जो है प्रतिमा और शिवलिंग मिले और उन पचपन में से आठ शिवलिंग जिस तहखाने में उस जिला जज ने निर्देश दिया डीएम को कि आप वहाँ पूजा दोबारा शुरू कराइए, उसमें आठ शिवलिंग उस जगह से मिले जहाँ दक्षिणी तहखाने, जो व्यास जी का तहखाना बोला जाता है, वहाँ पे आठ शिवलिंग मिले। उन्होंने कहा कि वहाँ पे वही मूर्ति दोबारा स्थापित करके और उसकी पूजा शुरू कराई कराई जाए। इस देश के अंदर में सौ करोड़ से ज़्यादा हिंदू रहते हैं। क्या सौ करोड़ से ज़्यादा हिंदुओं के आस्था का सवाल नहीं है? क्या सौ करोड़ से ज़्यादा हिंदुओं का जिस भगवान के अंदर में वो भरोसा रखते हैं और वो उनका अधिकार है, क्योंकि मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाई गई थी और ये वहाँ के एएसआई सर्वे से भी मिलता है और तमाम इतिहासकार इसके ऊपर तरह तरह की बातें लिखते हैं कि ये वहाँ पे पहले मंदिर था, उसी को तोड़ करके मस्जिद बनाई गई है। उनसे ये गलती ये हुई और जानबूझकर जब चोर चोरी करता है तो कुछ ना कुछ सुराग छोड़ देता है। उनसे ये हुई कि वो मंदिर के ऊपर के हिस्से को तोड़ करके गुंबद मस्जिद बना देते थे और तकरीबन इस देश के अंदर में चालीस हजार से ज़्यादा मंदिरों को तोड़ करके मस्जिद बनाई गई है। ये ये पूरी दुनिया जानती है। ये जो जिला जज का जो निर्देश है, जो निर्णय है, वह स्वाग, स्वागत योग्य है और ये बिल्कुल फैक्ट्स के ऊपर जो वहाँ अवशेष मिले एएसआई सर्वे के रिपोर्ट में, उसके आधार पर उन्होंने ये निर्णय दिया है और उस निर्णय को पालन करते हुए वहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं और मंडला आयुक्त हैं, उन्होंने उस निर्णय का पालन करवाया है। और मेरा इस पे प्रश्न ये है कि इस निर्णय का पालन करने के लिए दो ढाई बजे रात ही क्यों चुना गया? क्या हमारी व्यवस्था इतनी दुरुस्त नहीं है कि हम दिन में क्या किसी के गुंडागर्दी से हम हम डर जाएँगे? क्या ये दिन में पूजा याचना नहीं होनी चाहिए थी? दिन में इसको स्थापित करना चाहिए था। लेकिन चलिए, वो प्रशासन का कोई निर्णय होगा, शासन का कोई निर्देश होगा कि इसमें किसी किसी तरह का अव्यवस्था ना हो, किसी तरह की वहाँ जो सिविल डिस्टर्बेंस ना हो, उसको ध्यान में रखते हुए रात में पूजा कराई गई। फिर सुबह जो सुबह का जो आरती भोग लगा वो शुरू करी, साढ़े दस बजे का भी वहाँ भोग आरती हुआ। इसके बाद लोगों को, लोगों के दर्शन के लिए वहाँ चीज़ें खोल दी गई। ये हिंदुओं के आस्था का सवाल है, हिंदुओं के आस्था और तथ्यों के आधार पर दिया हुआ निर्णय है, यह स्वागत योग्य है और 140 करोड़ जनता से मैं अपील करूँगा इस देश की कि वो इसको बिल्कुल सर माथे से लगाए और हिंदुओं को यह अधिकार दे जो उनका जो सांस्कृतिक अधिकार है, यह भारतीयता है। एक तरफ़ भाईचारे की बात करते हो और दूसरी तरफ़ कोर्ट के निर्णय को नहीं मानते, ये कहाँ का न्याय है?
वो तो अभी भी कह रहे हैं कि एएसआई का सर्वे झूठा है, एएसआई का सर्वे गलत है, हम नहीं मानते ऐसे फैसलों को, ऐसे सर्वे को।
भाई तीस्ता सीतलवाड़ के केस में जब मान, माननीय उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ये निर्णय देता है कि नहीं तीस्ता सीतलवाड़ को उनको बेल मिलनी चाहिए, तो उस समय कोर्ट अच्छा लगता है, कोर्ट के ऊपर भरोसा होता है। जब राम मंदिर का फैसला आता है उस समय भी ये कहते हैं कि राम मंदिर के फैसले से हम डिसएग्री करते हैं। जब जब ईदगाह के ऊपर जब कृष्ण जन्मभूमि मथुरा के अंदर में आता है कि वहाँ कमीशन बैठनी चाहिए, वहाँ सर्वे होने चाहिए, जो इनके पक्ष में अगर कोर्ट कोई निर्णय नहीं देता है तो ये कोर्ट को नहीं मानते। इनके पक्ष में जब संविधान इनके शरीयत के हिसाब से नहीं चलता है तो कहते हैं कि संविधान गलत है। और जब संविधान, जब इनको शरीयत के हिसाब से इनको बोला जाता है कि इनको सजा सजा होनी चाहिए, जब पब्लिक आवाज़ उठाती है वहाँ उस समय कहते हैं कि संविधान में ये बात नहीं लिखी हुई है। जब ये कहा जाता है कि वंदे मातरम आप गाओ तो वहाँ कहते हैं कि नहीं संविधान में नहीं लिखा है। तो वहाँ ये अपने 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 सहूलियत के और मौका परस्ती के अनुसार ये अपनी चीज़ों को देखते हैं और ये किसी संविधान को में इनका और किसी लोकतंत्र में और किसी तरह के न्यायालय में इनका कोई भरोसा नहीं है। कुछ चंद मुट्ठी भर लोग हैं, इसमें भी सारे समाज के लोग नहीं, चंद मुट्ठी भर लोग हैं जो अपने समाज को गुमराह करके अपनी राजनीति की रोटी सेकना चाहते हैं। वो अब मुस्लिम भाई भी इस बात को समझ चुका है कि इनके भोंकने से कुछ फायदा नहीं है। जो न्यायालय ने निर्णय दिया है उसको मुस्लिम पक्ष के बहुत सारे बहुसंख्यक लोगों ने माना है, इसीलिए आप देखिए वहाँ शांतिपूर्ण लोग दर्शन कर रहे हैं और पूजा अर्चना हो रही है।
जी, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तो कह रहा है कि लोगों का भरोसा उठता जा रहा है कोर्ट से और इन सब चीज़ों से, लोगों भरोसा उठ गया सबका।
नहीं तो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का भरोसा क्यों नहीं वो कहेगा, क्योंकि उसके पक्ष में निर्णय नहीं आया। वो कह रहा है कि नहीं, वहाँ पे वहाँ पे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के के आपके माने उसके सुझाव पर ही वहाँ ये अर्जी लगाई गई कि पंद्रह दिन के लिए इस निर्देश के ऊपर स्टे कर दिया जाए, लेकिन न्यायालय ने कहा कि नहीं, अभी स्टे नहीं मिलेगा और दूसरे पक्ष को पाँच तारीख तक उनको उसके अगेंस्ट में एक आपत्ति, जो हमारे भाषा में रिटर्न स्टेटमेंट बोला जाता है, उसको फाइल करने के लिए उन्होंने बोला है। पाँच फरवरी तक इंतजार कर लिए, छः फरवरी का दूध का दूध का पानी का पानी हो जाएगा। वो गलत है, तोड़कर बनाया गया है, इसलिए पास में है। और एक चीज़ मैं आपको और कह देता हूँ, अगर आप ज्ञानवापी गए हुए हैं और बाबा विश्वनाथ मंदिर का दर्शन किए हैं, आप जाकर देखेंगे उस पूरे इलाके के चारों तरफ दूर दूर तक मुस्लिम आबादी नहीं है।
केवल हिंदू आबादी के बीच में वो मस्जिद क्या कर रहा है वहाँ? वो तो साफ दिख रहा है। और उस मस्जिद का नाम ज्ञानवापी कहाँ कहाँ है? किस कुरान में ज्ञानवापी का शब्द लिखा हुआ है? किस मुस्लिम किताबों में ज्ञानवापी का वर्ड है? ज्ञानवापी संस्कृत शब्द है और ज्ञानवापी मस्जिद कर दी। तो इससे
वो तो कह रहे हैं अभी भी कि ज्ञानवापी मस्जिद थी, है और रहेगी।
अब सौ करोड़ हिंदू जाग चुका है। अब वो दिन गए कि अब हिंदू अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ चुका, लड़ रहा है। और मैं आपको बता दूं, पहले ये चला करता था कि तीन अपने आप दे दो, काशी, मथुरा और अयोध्या। अब वो चीज ये तीन वापस नहीं दे रहे हैं। तो अब हिंदू कह रहा है कि चालीस हजार मंदिर को तोड़ करके जो मस्जिद बनाई गई, अब चालीस हजार के चालीस हजार मंदिर हमें चाहिए वापस। अब तीन से काम नहीं चलने वाला। हिंदू जाग चुका है और इनकी जो इनकी जो मंशा है, ये सिर्फ भारत माता को दोबारा ये बांटने की कोशिश कर रहे हैं। इस देश के अंदर में एक जहर की राजनीति, एक जहर फैला करके सोच रहे हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस की तरह इस देश का एक और विभाजन हो और हम फिर एक अलग देश लें। वो जमाना चला गया। और मैं आपको, मैं ये फक्र के साथ कहता हूँ और दावे के साथ कहता हूँ कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हम नहीं थे, अदरवाइज वो देश उस समय भी नहीं बढ़ता। अब हम हैं, किसी के किसी की औकात नहीं कि इस देश के अंदर में इस देश का एक और विभाजन करके दिखाए, क्योंकि हर घर में अब अर्जुन जैसा गांडीधारी बैठा हुआ है हिंदुओं के घर में।
जी।
ये करके दिखाएं, फिर मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा।
ओवैसी जी तो कह रहे हैं कि ये वर्शिप एक्ट का उल्लंघन है, इसको किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, ओवैसी जी बैरिस्टर तो जरूर हैं, लेकिन कभी आज तक ये अदालत नहीं गए। इनको अदालत का प्रोसीजर नहीं पता है। ये सिर्फ डिग्री लेकर के और ये संसद भवन के अंदर में ये भोंकते हैं और ये अनाप शनाप बकते हैं। सिर्फ इनको अपनी अपना सीट और अपनी राजनीति के अलावा ये मुस्लिमों का भी भला नहीं चाहते। ये शिया हैं और ये सुन्नी की लड़ाई लड़ते हैं।
जी।
पहले आपस में ही समझ लें कि शिया सुन्नी के अंदर में भेद क्या होता है। और ओवैसी जी इस देश के अंदर में ये 1942-46 के जिन्ना बनना चाहते हैं। अब हिंदू बनने नहीं देंगे जिन्ना। मुस्लिम ही उनको वोट नहीं देते, इतने सालों से लड़ रहे हैं मुस्लिम उनको कभी वो वो एक तरह से मुस्लिमों का सबसे बड़ा ठेकेदार बनना चाहते हैं और मुस्लिम उनको खुद नहीं मानता।
जी। जी जी।
जहां हैदराबाद में है वही आप देखिए, अभी इलेक्शन हुए थे उसी में मुस्लिमों ने उनको बता दिया कि आप हमारे लीडर नहीं हैं। वहाँ आज भी लीडर आपके केसीआर हैं, आज भी लीडर कांग्रेस के जो चीफ मिनिस्टर बने हैं वो हैं। तो अगर ये मुस्लिमों के लीडर होते तो हैदराबाद में ही इनको मुँह की खानी नहीं खानी पड़ती। इसलिए मुस्लिम इनका नहीं सुन रहा है। ये सिर्फ अपनी राजनीति को चमकाने के लिए बोलते हैं। इनको कोर्ट का प्रोसीजर नहीं पता है, क्योंकि कोर्ट में इन्होंने कभी कभी भी प्रैक्टिस नहीं किया, कभी भी बहस नहीं किया। ये जज जज को चुनौती दे रहे हैं। इनके ऊपर तत्काल प्रभाव से जितने लोग जज की, देखिए डिसएग्री होना अलग बात है, आप किसी निर्णय से असहमत हो सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि इस कोर्ट का निर्णय गलत है। उसका एक सेट प्रक्रिया है। अगर आपका निर्णय गलत है आप हाई कोर्ट जाइए, हाई कोर्ट से आप सुप्रीम कोर्ट जाइए, वहां तक जाइए। आप कैसे कह सकते हैं कि ये निर्णय ही गलत है? क्या आपके पक्ष में निर्णय जो दिए जाए वही सही है? अब वो जमाना गया और हिंदू बिल्कुल सतर्क है और हिंदू अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ेगा और लड़ता ही रहेगा।
तो क्या इन लोगों का भरोसा कोर्ट से और इन सब चीज़ों से उठ गया है क्या? वैसे तो ये बहुत चीज़ें बातें कहते रहते हैं, क्या भरोसा उठ चुका है क्या मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का, ओवैसी का, इन लोगों का?
देखिए, भरोसा उठ गया है, ये तो साफ दिख रहा है कि भरोसा इनको नहीं है, न संविधान पे है, न इनको अदालत पे है, न सरकार और प्रशासन के ऊपर है, न शासन के ऊपर है। जब इनके मतलब की बात आप करेंगे उस सम, उसके ऊपर टिप्पणी क्यों नहीं करते? जब मुलायम सिंह ने गोलियां चलवा दी थी कार सेवक के ऊपर, उसके ऊपर टिप्पणी क्यों नहीं करते? उसके ऊपर भी टिप्पणी करनी चाहिए। केरला में अभी एक भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता का मर्डर कर दिया गया था और चौदह लोगों को वहां की कोर्ट ने उनको सजा दी है। वहां पे क्यों नहीं कर रहे हैं कि कोर्ट ने कहा है सही है? क्यों, क्यों मानेंगे? क्योंकि गलत करेंगे तो इनको सजा मिलेगी और जो जिसको सजा मिलेगी वो कभी भी वो कोर्ट को सही नहीं मानेगा। इसीलिए कोर्ट के कोर्ट को मानना न मानना ये कोई इनका ऑप्शन नहीं है।
जी।
इनके विचारों पे कोर्ट नहीं चलेगा, इनके विचारों के ऊपर शासन और प्रशासन नहीं चलेगा, इनके विचारों से संविधान नहीं लिखी जाएगी। ये चाहते हैं कि संविधान शरिया के हिसाब से चले, वो नहीं होगा।
जी।
और ओवैसी जैसे ठेकेदार और इनके तरह तमाम लोग, जितने भी लोग इस देश के अंदर में हैं, अगर वो वो कानून को तोड़कर दिखाएं, ये उत्तर प्रदेश में बाबा बैठा हुआ है, बुलडोजर तैयार है। आप एक अवमानना करके देखिए, कोर्ट के निर्देशन के बावजूद भी आज देखिए आधी उन्होंने पूरा बनारस बंद का आह्वान किया था, एक भी एक चींटी तक को का बाल बांका नहीं हुआ। करके दिखाएं, बाबा बैठा है, उसका बुलडोजर तैयार है, ईंट का जवाब पत्थर से देगा बाबा। बिल्कुल आप करें गलती, वो तो चाह रहा है आपका
तो बुलडोजर हैदराबाद तो नहीं घूम जाएगा?
बुलडोजर हैदराबाद नहीं, देश के किसी कोने में अगर उत्तर प्रदेश के लॉ एंड ऑर्डर के साथ किसी तरह का खिलवाड़ किया गया तो मेरा ये मानना है कि बाबा इस देश के देश के किसी भी धरती पे आप रहेंगे, बाबा खींच कर लाएंगे और बुलडोजर से कुचला जाएगा।
अच्छा, क्या लगता है अब जैसे राम मंदिर का तो फैसला आ चुका है, राम मंदिर बन के तैयार है, क्या अब काशी और मथुरा की बारी है?
काशी काशी तो चल ही रहा है। आप देखिए पूजा दोबारा तीस साल के बाद शुरू हो गई और मथुरा में सर्वे का की प्रक्रिया कमीशन बैठी हुई है, उसकी प्रक्रिया जारी है। ये दोनों तो आएगा ही आएगा। और ये दोनों ऐसा नहीं, देखिए इस इस देश के अंदर में हिंदू बहुसंख्यक है और बहुसंख्यक होने के बावजूद भी हिंदू कोर्ट के निर्णय का इंतजार कर रहा है। 500 साल के बाद तो प्रभु अयोध्या में प्रभु श्री राम का भव्य जो है प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 को किया गया।
जी।
और इस तरह, इसी तरह के आपके जो मथुरा में भी होगा, इसी तरह काशी में भी होगा। और यही नहीं, आपको एक और दो तथ्य और आपको बता रहा हूं मैं। 28 जैन मंदिर तोड़ करके यहाँ दिल्ली के अंदर में जो आप कुतुब मीनार देख रहे हैं,
जी।
ये आज के डेट में तो टेक्नोलॉजी आई है कि आप गल्फ कंट्रीज में देख रहे हैं कि बड़ी बड़ी इमारतें बन रही हैं। उस समय जो इनके पास खाने के लिए कुछ नहीं थे और पीने के लिए पानी जब नहीं थे, तो इस तरह की आर्किटेक्ट कहाँ से आए? संभव है उस तरह के आर्किटेक्ट? ये तो माना जा सकता था कि पश्चिमी देशों में अमेरिका और ब्रिटेन इन सब की पूरी दुनिया के ऊपर राज किए और वहाँ बिल्डिंगें पुरानी पुरानी सौ सौ दो दो साल पुरानी बिल्डिंगें वहाँ खड़ी हैं। तो ये माना जाता जाता था जाता है कि वहाँ उनके पास टेक्नोलॉजी थी, इसीलिए उन्होंने यहाँ इस तरह की चीज़ें बनाई, जैसे इंडिया गेट अंग्रेजों ने बनाया है। किसी को कोई एतराज़ है? कभी वो दावा नहीं करते कि इंडिया गेट हमने बनाया, कभी दावा नहीं करते।
जी।
इस तरह की इमारतें तो वहाँ कभी थी नहीं, तो यहाँ कैसे कुतुब मीनार बन गई? कुतुब मीनार को 28 जैन मंदिरों को तोड़ करके कुतुब मीनार बनाया गया है। और ये मैं नहीं कह रहा, आप जाइए कुतुब मीनार में जैसे इंटर करेंगे लेफ्ट साइड में वहाँ पे लगे हुए हैं, लिखे गए हैं कि 28 जैन मंदिरों को तोड़ करके, और किसी सरकार ने, मोदी जी की सरकार से नहीं लिखे हुए हैं ये, ये बहुत पहले से लिखे आ रहे हैं जब कांग्रेस की सरकार और इनके मतलब की सरकार होती थी।
जी जी जी।
वो एक है, आप मथुरा देख ही रहे हैं। एक आप संभल की तरफ आप जाएंगे, संभल में, तो संभल में जो भगवान अभी अभी पैदा लेने वाले हैं, कल्कि भगवान, उनका मंदिर होता था संभल के अंदर। उस मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाई गई है वहां, और वहां के शिलालेखों के ऊपर लिखा गया है कि ये कल्कि मंदिर है। एक कल्कि मंदिर था, उसी को तोड़ कर बनाई गई। तो इस तरह तो चालीस हजार मंदिर लेने हैं। हिंदू तो पहले ये कह रहा था कि भैया आप तीन दे दो, तीन से ही हम संतुष्ट हो जाएंगे। अब तीन से नहीं, चालीस हजार चाहिए।
तो जो लोग गंगा जमुना तहजीब की बात करते थे, गंगा जमुना भाईचारे की बात करते थे, उन लोगों को क्या ये सब चीज़ें दिखती नहीं है? जब साफ साफ वहाँ पर सब चीज़ दिख रहा है खुद अपने आंखों से, तो क्या खुद नहीं आके अपने हाथ वो करके कि हाँ चलो ठीक है दे देते हैं, आपके नाम कर देते हैं, ऐसे करके?
आप इसको कैसे इनको दिखेगा? जब इस देश का बंटवारा धर्म के आधार पे हुआ, मुस्लिम पाकिस्तान जाने थे और हिंदुस्तान में हिंदू रहने थे, मुस्लिम पाकिस्तान में कुछ गए और हिंदुस्तान में रह गए। क्यों रहे? ये बिल्कुल अपने रणनीति के तहत हिंदुस्तान में रहे। ये गजवाए हिंद चाहते हैं, और गजवाए हिंद का मतलब यह है कि एक भी काफिर उनके धर्म के अलावा कोई भी काफिर जिंदा नहीं, नहीं रहना चाहिए, वो ये करना चाहते हैं। और इसका डॉक्यूमेंट बिहार में बिहार शरीफ से मिला, ये आप भी जानते हैं, आप तो पत्रकार हैं, वहाँ से ये डॉक्यूमेंट मिला है कि दो हज़ार सैंतालीस तक पूरे भारत को गजवाए हिंद बना देना है। तो ये क्यों चाहेंगे कि इनकी मस्जिदें टूटे? क्योंकि मस्जिदों से तो इनके, इनकी रणनीति तैयार होती है, वहाँ से पत्थरबाजी करने के लिए लोगों को ट्रेंड किया जाता है, वहाँ से सबको इकट्ठा करके और बोला जाता है कि इस घरों में, इस, इस गली, इस मोहल्ले में इस तरह का आतंक करना है। तो ये क्यों चाहेंगे कि इस देश के अंदर में मंदिर, मस्जिद टूट करके, हटा करके मंदिर बने? ये नहीं चाहेंगे, कभी कोई नहीं चाहेगा। इसीलिए ये सरकार की जिम्मेदारी है, ये शासन और प्रशासन की जिम्मेदारी है कि वो इस देश के अंदर में संविधान सम्मत और विधि के हिसाब से ही जो निर्णय हो वो सबको, सबका पालन हो और सभी लोग उसका पालन करें, और नहीं करने पे उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। ये पूरे देश की जनता और खास करके सौ करोड़ हिंदुओं का ये मांग है कि जो आदमी लॉ एंड ऑर्डर को नहीं मानता है उसको सख्त उसी की भाषा में उसको जवाब दिया जाए।